Hey guys, welcome back to my YouTube channel MonikaStyle2 में एक बार फिर से आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हमने यहाँ पे आपको 5 Ponytail Hairstyle बनाना बताया जो कि बहुत ही यूनिक है, बहुत ही ब्यूटीफुल है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपने देखा मैंने इस तरह से कोम करके बालों का पार्टीशन करा है और ऊपर आधे बालों में मैंने यहाँ पे रबर बैंड लगा दिया है। अब पीछे से पूरे हेयर्स को मैंने कोम करके एक साथ कर लिया है, ऊपर वाले हेयर को भी और नीचे वाले हेयर को सिंपली मैंने यहाँ पे रबर बैंड लगा दिया है। थोड़ा सा फेस पे मैंने हेयर इस तरह से निकाल लिया है। तो आप देख सकते हो कितना सिंपल और कितना ब्यूटीफुल hairstyle लग रहा है, जो कि आप जीन्स वगैरह पे बना सकते हो और गर्ल्स के लिए ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी hairstyle है। सेकंड hairstyle बनाने के लिए मैंने यहाँ पे बीच की मांग निकाल के पार्टीशन किया है और इस तरह से मैंने दोनों साइड के बहुत ही ज़्यादा हेयर नहीं लिया है, थोड़ा थोड़ा सा हेयर दोनों साइड से मैंने निकाल लिया है। पीछे के बालों को पूरे जितना भी पीछे का हेयर है तो उसको पीछे की साइड कॉम करके सिंपली यहाँ पे इसकी एक पोनी बना लेनी है। तो इस तरह से देखिए मैंने होल्ड किया हुआ है और यहाँ पे आप रबर बैंड लगा करके बालों की हम अच्छे से एक पोनी बना लेंगे। तो पोनी आप हाई भी बना सकते हो और थोड़ा सा मिडल में भी बना सकते हो। उसके बाद देखिए आगे के जो हेयर्स है उसको सिंपली मैंने इस तरह से कॉम कर लिया है और एक छोटा सा सेशन लिया है। तो इसको थोड़ा सा और मैं कम कर दूंगी यहाँ पे, क्योंकि मेरा हेयर आप देख सकते हो बहुत ही थिन है। तो इस तरह से करके इसको पीछे के साइड करके हम ट्विस्ट कर लेंगे और सिंपली ट्विस्ट करेंगे जितना भी हेयर है तो इस तरह से इसको टाइटली पहले एकदम लास्ट तक ट्विस्ट मैंने कर लिया है। फिर इसको यहाँ पे मैं पिन से टाइट कर दे रही हूँ अभी रफली। सेकंड थोड़ा सा बालों का सेशन लिया है, इस तरह से थर्ड लिया है और इसी तरह से फोर्थ लेंगे। चारों को एक साथ करके देखिए मैंने इस तरह से क्रॉस करके, मतलब इस साइड का हेयर दूसरी साइड मैंने लगा दिया है, सेम दूसरी साइड का भी किया है और इस तरह से मैंने पीछे की साइड करा है, मतलब फोर्थ सेशन मैंने आगे ट्विस्ट किया और फिर इसको दोनों हेयर को क्रॉस करके पीछे की साइड पोनी के नीचे मैंने इसको पिनअप कर दिया है। आप देख सकते हो कितना सिंपल है इस तरह से। और इस तरह से मैंने थोड़ा सा हेयर पोनी से लिया है और जो ऊपर रबर बैंड वाला हिस्सा है तो उसके ऊपर मैं बालों को इस तरह से फोल्ड कर दूंगी। जो नीचे बालों को मैंने टक किया है अगर उसको आप चाहो तो पोनी के साथ इसको रबर बैंड में टाइट कर सकते हो, बट मुझे थोड़ा सा वॉल्यूम चाहिए था अपनी पोनी में, तो मैंने इस तरह से करके करा है। अब ये जो थोड़ा सा हेयर लिया है पोनी में इस तरह से आप विदाउट ट्विस्टिंग भी लपेट सकते हो और मैंने बट यहाँ पे ट्विस्ट करके लपेटा। आप दोनों सूरत में इसको लपेट सकते हो। और इस तरह से हेयर्स को हम पोनी के ऊपर लपेट लेंगे तो इससे हमारा बैंड भी हाइड हो जाएगा और जो पोनी का लुक है वो और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल हो जाएगा। अब जो हेयर हमने ट्विस्ट किया है उसको देखिए पोनी का हेयर थोड़ा सा लेंगे हम इस तरह से और जो ट्विस्टेड हेयर है उसको पोनी के थोड़े से हेयर में हम मिला के यहाँ पे एक रबर बैंड लगा लेंगे, जिससे कि हमारा हेयर अच्छे से टाइट हो जाए। और इसको इस तरह से हम रबर बैंड लगा के थोड़ा सा खींच के टाइट कर लेंगे और उसको पोनी के नीचे की साइड एकदम हम खींच के टाइट कर देंगे। तो इस तरह से देखिए कितना प्यारा सेकंड hairstyle बन के रेडी हुआ है, जो कि पोनी hairstyle है। गर्ल्स के लिए बहुत ही ज़्यादा मतलब अच्छा hairstyle है ये। और आगे से इसका लुक कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा है।
और सिंपल है, बहुत ही प्यारा लग रहा है मुझे ये। और लहंगे वगैरह पे भी बहुत सी लड़कियां इस तरह का hairstyle बनाना पसंद करती हैं। तो ये है इसका फाइनल लुक, जो कि मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है और बहुत ही इजी। सबसे ज़्यादा तो सब अच्छा इसलिए लग रहा है क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इजी hairstyle है। ये hairstyle मैं अपने बेटे के अक्सर बनाती हूँ क्योंकि मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। नेक्स्ट hairstyle की ओर बढ़ते हैं। तो उसके लिए मैंने बहुत, जो अभी मैंने पहला hairstyle लिया उससे थोड़ा सा हल्का सा ज़्यादा है या सेम क्वांटिटी का है, तो ये आपको अपने अकॉर्डिंग ले लेना है कि कितना आपका हेयर थिक है या थिन है, तो उस अकॉर्डिंग ले लेना है। फिर पीछे के हेयर को मैंने यहाँ पे एक पोनी बना दी है। उसके बाद देखिए मैंने इस तरह से एक छोटा सा सेशन बालों का ले लिया है, इस तरह से करके ले लेंगे और सिंपली इसको यहाँ पे हम थ्री पार्ट में डिवाइड करेंगे। बहुत स्वेटिंग हो रही है क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही है। तो इस तरह से देखिए मैंने इसको थ्री पार्ट में डिवाइड करा है और इसकी मैंने यहाँ पे चोटी बनाना स्टार्ट कर दिया है। अब चोटी बनाएंगे तो चोटी बनाते समय जब हम आगे से पीछे को चोटी डालेंगे इस तरह से करके, तो जो हेयर नीचे छूटे हुए हैं उसमें से हम एक छोटा छोटा सा सेशन अपने बालों का लेते जाएंगे और अपनी जो हम चोटी डाल रहे हैं, ब्रेड बना रहे हैं, उसमें हम ऐड करते जाएंगे। तो इस तरह से देखिए चोटी डाली है और सेशन को भी ऐड कर लिया हेयर का जो एक्स्ट्रा लिया था। और अब हम यहाँ पे सिंपल चोटी डालते जाएंगे और आगे से एक एक सेशन बालों का छोटा छोटा लेते जाएंगे और अपने ब्रेड में ऐड करते जाएंगे। तो बस इसी तरह से करके हमको जो एक साइड का पूरा हेयर है तो अपनी ब्रेड में इसको ऐड कर लेना है और उसके बाद जो हेयर बचता है तो सिंपली उसकी हम पूरी लास्ट तक चोटी बना लेंगे। तो इसका लुक कुछ इस तरह से दिखाई देगा। बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है ये hairstyle. जीन्स वगैरह पे तो ये मैं फिर से बोल रही हूँ बहुत अच्छा लगता है और लहंगे वगैरह पे भी बहुत अच्छा लगता है। पर उसके लिए थोड़ा सा हेयर को पीछे की साइड से अगर आप पफ वगैरह बना लोगे इसमें तो बहुत ही अट्रैक्टिव लगेगा ये hairstyle. तो इस तरह से देखिए मैंने पूरे हेयर्स को ले लिया है और जो नीचे का हेयर है तो उसको मैं सिंपली यहाँ पे चोटी बना ले रही हूँ, मतलब ब्रेड बना लूँगी और एंड तक एकदम बना लेंगे इसको। और अगर इसको टाइट रबर बैंड नहीं लगाना है यहाँ पे तो इसमें सिंपल मैं एक पिन लगा के छोड़ दूँगी क्योंकि अभी सेम दूसरे साइड का भी हेयर करना है इस तरह से। तो इस तरह से देखिए दोनों रेडी हो गया, मैंने पिन हटा दी है। अब इसको चोटी के जो पीछे पोनी है उसके ऊपर से रख के मैंने क्रॉस किया है और नीचे की साइड जाके मैंने इसको बॉबी पिन से टाइट कर दिया है। थोड़ा सा चोटी को अपना स्ट्रेच कर लेंगे तो इसका लुक कुछ। तो ये है नेक्स्ट hairstyle जो कि इस तरह से बना हुआ है। आप देख सकते हो बनाने में कितना सिंपल है, कितना इजी है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट hairstyle वो किस तरह से करना है। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे पोनी बना ली है। पोनी बनाने के बाद आगे सेम मैंने हेयर्स को निकाल के छोड़ दिया है और उसके बाद देखिए एक साइड के हेयर को मैंने यहाँ पे टू पार्ट में डिवाइड किया है। डिवाइड करके इसको अच्छे से कोम कर लेंगे और कोम करके इसको हम पीछे ले जाना है, बट इसको क्रॉस करके ले जाना है, यानी कि इस साइड का है तो थोड़ा सा इसको हम दूसरे साइड की साइड लेके जाएंगे पोनी के पास अपनी, और साइड में इसको पिन से पिन अप कर दिया है। सेम इस साइड भी करेंगे।
इसको टू पार्ट में डिवाइड कर लेंगे और डिवाइड करने के बाद पीछे की साइड करके कोम करेंगे और इसको यहाँ पे हम क्रॉस कर देंगे जैसे अभी हमने पहले किया था, यानी कि पोनी के दूसरे साइड इसको लेकर के जाना है। तो इस तरह से देखिए उधर का हेयर उस साइड लेके गई हूँ और ये वाला हेयर दूसरे साइड, और इसको भी हम सिंपली पिन लगा करके टाइट कर दे रहे हैं। अब करने के बाद जो नीचे का हेयर बचा है तो उसको कोम करके यहाँ पे टू पार्ट में मैं डिवाइड करूँगी और इसको ट्विस्ट कर लूँगी दोनों पार्ट को एक साथ। तो इसको एकदम लास्ट तक ट्विस्ट कर लेंगे यहाँ पे कुछ इस तरह से करके। आप देख सकते हो ये वाला hairstyle भी बहुत ही सिंपल है और बहुत ही अट्रैक्टिव भी है। तो इस तरह से मैंने कर लिया है। अब इसको मैं पीछे की साइड ले गई हूँ और इसको अगेन मैंने क्रॉस किया, यानी कि दूसरे साइड पोनी के निकाला है और अपने जो जो पीछे पोनी बनाई है उसमें मैंने लपेट दिया है और नीचे की साइड मैंने बॉबी पिन से इसको टाइट कर दिया है। तो इस तरह से करके एकदम पोनी के नीचे की साइड करेंगे, सेम दूसरे साइड का हेयर भी कर लेना है। देखिए मैंने कर लिया है और इसको भी मैंने क्रॉस किया है। पोनी के ऊपर से इस तरह से निकालेंगे और एक राउंड लपेट देंगे। अगर आपका मतलब हेयर लॉन्ग नहीं है तो आपको सिर्फ एक ही राउंड लेना है, सेकंड राउंड नहीं लेना है क्योंकि नहीं हो पाएगा। तो इस तरह से करके टाई कर दिया है और देखिए आप इस तरह का इसका लुक है। और मैं फिर से बोल रही हूँ जो पीछे हेयर टाई किए हैं अगर आप चाहो तो इसको पोनी के साथ कर सकते हो, बट मैंने नहीं किया है क्योंकि मुझे थोड़ा सा बालों में वॉल्यूम चाहिए है। उसके बाद सिंपली मैंने यहाँ पे फ्रंट का हेयर ले लिया है और बहुत ही कम लिया है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा नहीं लेना है। और इसके बाद देखिए इस तरह से पीछे के साइड में घूम के दिखा रही हूँ, इस तरह से मैंने लिया है और ये जो हेयर लिया हुआ है इसको मैं आगे की साइड अभी क्लचर में टाइट कर दे रही हूँ इस तरह से करके। और अब जो पीछे का हेयर है तो इसको अच्छे से कोम कर लेंगे और इसके यहाँ पे एक हम हाई पोनी बना लेंगे। तो मतलब पोनी हाई हो या लो हो या मिडल में हो वो आप अपने अकॉर्डिंग, अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग बना सकते हो, क्योंकि हेयर वैसे ही बनाना चाहिए जैसा खुद को अच्छा लगे, मतलब कंफर्टेबल होना चाहिए। तो मैंने यहाँ पे इतनी हाई पोनी बनाई है, रबर बैंड लगा के टाई कर दिया है मैंने इसको। और अब हम आगे का हेयर जो बनाया उसमें क्लचर में कर रखा था उसको मैंने यहाँ पे खोल दिया है। पीछे की साइड हेयर को करके यहाँ पे हम कोम कर लेंगे अच्छे से एकदम, ताकि हेयर मेरा मैनेज हो जाए। और उसके बाद देखिए इस तरह से जो एकदम हेड के पास से हेयर को नहीं लेना है, थोड़ा सा देखिए दूरी छोड़ते हुए मैंने यहाँ पे रबर बैंड लगा लिया है। तो इसका मैं यहाँ पे पफ बना रही हूँ, इस तरह से लगाएंगे कि थोड़ा सा हेयर लूज रहे। अब इसको थोड़ा सा आगे की साइड इस तरह से पुल कर देंगे जी, इस तरह से करके कर दिया है। और पीछे की साइड से यहाँ पे जो रबर बैंड के पीछे का हिस्सा है उसमें मैंने यहाँ पे बॉबी पिन्स लगा ली हैं। तो इस तरह का कुछ लुक हमारा दिखाई दे रहा है। और उसके बाद जो पफ वाला हेयर था जो रबर बैंड के साथ है अभी, तो उसको सिंपली यहाँ पे हम थ्री पार्ट में डिवाइड करके मैंने यहाँ पे चोटी बना ली है। और अब हम चोटी को अपने रबर बैंड के ऊपर लपेट देंगे। तो पूरी चोटी को इस तरह से हम अपने लपेट लेंगे रबर बैंड के ऊपर, तो रबर बैंड भी मेरा हाइड हो जाएगा यहाँ पे और इसका लुक भी एक अच्छा सा निकल के आ जाएगा। तो आप देख सकते हो इसका लुक कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा है। ये वाला hairstyle मुझे सबसे ज़्यादा पसंद आया। आपको कौन सा अच्छा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो I hope कि वीडियो अच्छा लगा होगा। लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलेंगे आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए bye bye and thanks for watching.